दोस्तों आज हम एक important topic के बारे में बात कर रहे हैं, topic है कि कोई भी fact जो की pleading का part नहीं है, उसको बाद में introduce किया जा रहा है, तो उस समय आपको क्या करना है, देखिए, ये well settled law है कि the fact which is not pleaded cannot be proved, दूसरा, affidavit cannot travel beyond the pleadings, पर मालेजे ए पार्टी अपने pleading के अंदर A, B और C facts लेकर आती है, पर evidence by way of affidavitist stage पर वो पार्टी A1, B1 और C1 facts को लेकर आती है, यानि कि कुछ additional facts लेकर जो A party हो आ गई court के अंदर, अब आपको इसका objection मिलेना है कि ये चीज़ प्लेडिंस का part नहीं थी, तो आप उस case के अ में एक written objection दाल सकते हैं, कि ये A1, B1 और C1 facts जो है, बाद में introduce किये गए है, ये pleading का part नहीं है, अब इस stage पर सबसे crucial stage ये है कि क्या court A party को बोलेगी, कि मिन्स आप अपना ये affidavit withdraw कीजिए, क्योंकि आपने इसमें additional facts मेंचन किये, या court उसको किस तरह से decide करेगी, देखिए, कि Honorable Delhi High Court के एक judgment मैं आपको बता जाता हूं, ब्रिज परकार्श कुपता वरसे अश्विनी कुमार, 6 फरवरी 2020 की judgment है, इसके अंदर यही fact basically deal किया गया है, और इसमें Supreme Court के judgments भी code किये है, तो ये judgment आपको जरू बढ़ना चाहिए, इस case के अंदर Honorable Delhi High Court ने ये बोला है, कि आप यानि B party objection ले सकती है written में, court उन objections को record कर सकता है, पर ये जो issue है, ये final stage पर decide होगा, ठीक है, इसके लिए आप order 18 rule 4 और order 19 CPC, ये refer कर सकते हैं, इससे आपको इस point के clarity बहुत अच्छे से हो जाएगी, और court ये भी कहती है कि जो भी additional facts introduce किये गए है, उन additional facts के regard में, जो B party है, वो A party को cross examine भी कर सकती है, confront कर सकती है, under section 145 Indian evidence act, यानि कि जब आप कोई भी, आपको कोई भी fact जो की record पर है, और सामने वाली party कुछ contrary लेकर आ लिए उसका against, ठीक, तो ऐसे case के अंदर आप वो specific portion, confront करा सकते हैं, जिससे कि वो evidence के अंदर पढ़ायाता है, इसके of Indian evidence act, आप refer कर सकते हैं.